सब 124 ए पे निर्भर है। लेकिन कोर्ट ने जो उनको बेल दिया आज 11 दिनों के बाद, उनके लिए उनके बहुत स्ट्रिक्ट कंडीशंस रखी है।
नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9news में। सभी को मालूम है कि जो खबर सामने आई थी कि navneet rana को अब यहाँ रिहा कर दिया गया है, लेकिन आखिरकार इस पीछे की सच्चाई क्या थी, बताते चले आपको कि उनकी तबीयत ज़रूर ख़राब थी और जेजे अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया था, लेकिन वही जब उनकी जेल में रिहाई की बात हो रही थी तब अब खबर सामने आई है कि नहीं हो पाई रिहाई। हो सकता है कि आज हो जाए, क्योंकि कहा जा रहा है कि जो पेपर्स, जो कागजात कोर्ट में पहुंचने चाहिए थे वो समय पर नहीं पहुंचे, जिसकी वजह से रिहाई टल गई और पूरी रात एक बार फिर ravi rana को जेल में गुजारनी पड़ी। इसके साथ साथ ऐसा लगता है कि navneet rana पे तो एक के बाद एक मुसीबतों के पहाड़ टूटते जा रहे हैं। जेल में रहना, उसके बाद अस्पताल में भर्ती होना और अब यहाँ पर उद्धव ठाकरे का फैसला, यानी कि उनके आवास का हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देना। जी हाँ, कहा जा रहा है कि बीएमसी ने ये ऑर्डर लिए है जिसमें बताया गया है कि यहाँ पर उनका जो आवास है, जिस घर में वो रहती है, वो अवैध निर्माण है, तो इसको जल्दी तोड़ा जाएगा, इस पर बुलडोज़र चलाया जाएगा। लेकिन सबसे पहले आपको इस खबर में ये सुनाते हैं कि आखिरकार जो वकील थे, जो विपक्षी वकील थे, उन्होंने क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर बताई है, तो सुनिएगा ज़रूर। बता दें कि महाराष्ट्र की अमरावती लोकसभा सीट से निर्दलीय सांसद navneet rana और उनके विधायक पति ravi rana के खिलाफ एक और कार्रवाई की गई है। जानकारी के मुताबिक बृहमुंबई नगर निगम की एक टीम निरीक्षण के लिए उनके खार स्थित आवास पर पहुंची। दरअसल बीएमसी ने सोमवार को खा-, राणा के खार फ्लैट के बाहर नोटिस लगाया था। नोटिस के मुताबिक बीएमसी जांच करेगी कि राणा दंपति के प्लांट पर अवैध निर्माण तो नहीं हुआ है। वहीं राणा दंपति के करीबी सूत्रों ने बीएमसी की इस कार्रवाई को बद-, बदले की कार्रवाई करार दिया है। उन्होंने कहा कि राणा दंपति के हनुमान चालीसा पाठ करने की जिद के कारण उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि navneet rana और उनके पति ravi rana ने सीएम उद्धव ठाकरे के आवास मातोश्री के सामने हनुमान चालीसा का पाठ करने की घोषणा की थी। हालांकि पुलिस ने उन्हें पहले ही गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस ने navneet rana के खिलाफ भड़काऊ बयानबाजी, समाज में अशांति फैलाने के आरोप में 153ए का मामला दर्ज किया था। बाद में पुलिस ने दोनों पर देशद्रोह का मामला लगाया था। अम्बोमे में एक ही सत्र अदालत ने संसा-, सांसद navneet rana और उनके पति विधायक ravi rana को बुधवार को शर्तों के साथ जमानत दे दी। बता दें कि ravi rana को पचास हजार रुपये प्रति व्यक्ति का सिक्योरिटी बॉन्ड देना होगा। साथ ही कोर्ट ने उन्हें इस तरह के मामलों में दोबारा ना फंसने और सबूतों में किसी भी तरह की छेड़छाड़ न करने और इस फैसले पर किसी भी तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस न करने की सख्त हिदायत दी थी। तो वही अब आपने इस रिपोर्ट में ये तो सुना है कि यहाँ पर वकील ने कुछ ना कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें ज़रूर बताई, ऐसी शर्तें ज़रूर बताई जो navneet rana और ravi rana के लिए बताई गई है। लेकिन जहाँ BMC का ऑर्डर है जिसकी वजह से पूरा परिवार इस बार घबरा चुका है, क्योंकि मामला शुरू हुआ था हनुमान चालीसा को लेकर जो मातोश्री के बाहर करने की बात की गई थी, लेकिन जब कुछ घंटे बाद ही फैसला वापस ले लिया गया तब भी यहाँ पर उद्धव ठाकरे रुके नहीं और गिरफ्तारी हो गई यहाँ पर navneet rana और ravi rana की, और पुलिस ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया, जिस तरीके से हम लगातार खबरें देख रहे थे। तो चलिए जानते हैं इस रिपोर्ट में बाकी और क्या-क्या हुआ था।
सब 124 ए पे निर्भर है, लेकिन कोर्ट ने जो उनको बेल दिया आज 11 दिनों के बाद, उनके लिए उनके बहुत स्ट्रिक्ट कंडीशंस रखी है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये जो केस के बारे में वो मीडिया के सामने या कहाँ भी कुछ भी कमेंट ना देनी है उनको। उसी तरह वो कोई विटनेसेस जो है उनको कुछ कांटेक्ट नहीं करने का है, विटनेसेस टेम्पर नहीं करने के है, और पुलिस जब भी बुलाए 24 आवर्स के नोटिस पे उन्हें पुलिस के सामने हाजिर रहने का। कंडीशंस जो है उनको 50,000 का बेल विथ वन श्योरिटी दिया गया, उनको श्योरिटी देनी है। उसी तरह उनको ये जो मैटर है, ये मैटर के बारे में उनको मीडिया के सामने कुछ भी बोलने को मना किया है। आ, बाद में उनको जो है विटनेसेस है, उनको बहुत सारे कंडीशंस है, उनको विटनेसेस है उनके साथ कुछ कांटेक्ट करने को मना किया है, टेम्परिंग करना मना किया है। उनको पुलिस जब भी बुलाए तो उनको 24 घ-, घंटे की नोटिस पुलिस जब दे, उ-, उन्होंने।
अब आपने इस रिपोर्ट में ये भी सुन लिया होगा कि छोटी से छोटी बारीकी की वजह से कहीं ना कहीं नवनीत और ravi rana के लिए ये मुसीबत लगातार बढ़ती चली गई और अब BMC का इतना बड़ा खतरा जो लगातार मंडरा रहा है कि बुलडोजर घर पर कभी भी चल सकता है, तो उन सारी चीज़ों को लेकर अब आपकी क्या राय है कि navneet rana और ravi rana यानी कि राणा दंपति के साथ ये सारी चीज़ें ठीक हो रही या नहीं? अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में और बाकी खबरों के लिए बने रहिए NEXT9news।